Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है मेमोरी। देखिए, मेमोरी में अपन देखने वाले हैं कि कितने टाइप की मेमोरी होती है, इसका एनाटॉमिकल बेसिस क्या होता है, फिजियोलॉजिकल बेसिस क्या होता है। एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल बेसिस का मतलब है कि स्ट्रक्चरली किस तरह से मेमोरी रिलेट करती है, किस स्ट्रक्चर में होती है, और फिजियोलॉजिकली मतलब क्या कारण है कि मेमोरी अपन के दिमाग में पाई जाती है। ठीक है, तो मेमोरी का मतलब क्या होता है कि पिछले जो एक्सपीरियंस है, पास्ट एक्सपीरियंस को रिकॉल करना, मतलब जो चीज़ें अपन के पिछले भूतकाल में हो गई हैं, पास्ट एक्सपीरियंस में जो भी पास्ट में हो गई हैं, उनको वापस से अपन याद कर रहे हैं, उन चीज़ों को याद करना क्या कहलाती है, अपन की मेमोरी होती है। ठीक है, तो memory is define as the ability to recall past experience और इंफॉर्मेशन। कोई भी इंफॉर्मेशन को रिकॉल करना ही क्या कहलाता है, मेमोरी होती है। एनाटॉमिकल बेसिस कहते हैं कि क्या स्ट्रक्चर पाई जाती है अपने ब्रेन में कि जो क्या करती हैं, मेमोरी के लिए जिम्मेदार हैं। तो अपन एनाटॉमिकल मतलब क्या स्ट्रक्चर देखेंगे, और फिजियोलॉजिकल में क्या देखते हैं अपन लोग, क्या प्रोसेस होती है कि मेमोरी करवाती है। ठीक है, तो पहले देखते हैं anatomical basis of memory. Anatomical basis of memory इस वजह से होती है क्योंकि साइनेप्स, साइनेप्स क्या होते हैं, दो न्यूरॉन को जोड़ने वाले। ये ये न्यूरॉन है, इसका ये सेल बॉडी हो गया और एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो ये साइनेप्स जिम्मेदार होता है किसके लिए, मेमोरी के लिए। अब ये किस तरह से जिम्मेदार होता होगा, देखिए एक बार जब कोई इम्पल्स अपन के अंदर आता है, मान लीजिए किसी ने आपको डांटा या किसी ने कुछ ऐसी बात कह दी जो आपको ख़राब लग गई, अब कोई बात फिर से उसी टॉपिक पे कोई दोबारा चर्चा करेगा तो बार बार से वो कुछ ना कुछ अपन के दिमाग में बैठ जाएगा। तो एक बार कोई सेंसेशन जब निकल जाता है अपने एक नर्व से दूसरे नर्व में जा रहा है, तो एक बार निकलेगा कोई दिक्कत नहीं रहती है, लेकिन बार बार उसी चीज़ से निकल रहा है तो जब बार बार निकलता है तो फिर क्या होती है, वो चीज़ें अपन के दिमाग में स्टोर होने लगती हैं। अब वो कहाँ से निकलती हैं, साइनेप्स से। तो जितनी बार इस साइनेप्स से निकलेंगी, जितनी बार, उतना ज़्यादा स्टोरेज होता जाएगा। मतलब अपन को क्या करना है, मेमोरी को अगर स्टोर करना है तो ये साइनेप्टिक ट्रांसमिशन बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है, anatomical basis of memory is synapse in brain. Anatomical मतलब क्या होता है कि एनाटो जो स्ट्रक्चर रिलेटेड है मेमोरी से रिलेटेड, वो क्या है, साइनेप्स है। साइनेप्स की वजह से मेमोरी होती है। One terminal is primary pre synaptic terminal, जो कहाँ पे पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन पे क्या होता है, एंड्स होता है। तो इसमें एक प्री साइनेप्टिक टर्मिनल होता है, प्राइमरी प्री साइनेप्टिक टर्मिनल बोलते हैं जिसको, जो पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन पे, मतलब ये वाला हो जाएगा अपन का प्राइमरी प्री साइनेप्टिक टर्मिनल। ठीक है, फिर क्या होता है, sensation are transmitted to post synaptic neuron through this terminal. तो जो सेंसेशन होते हैं वो प्राइमरी प्री साइनेप्टिक टर्मिनल से पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल तक सेंसेशन कैरी किए जाते हैं। एक और प्री साइनेप्टिक टर्मिनल होता है, प्री मतलब ये पहले वाला, तो एक और होता है प्री साइनेप्टिक टर्मिनल, ये इस तरह से ends on primary presynaptic terminal, this terminal is called facilitator terminal. तो ये किस पे एंड हो रहा है, प्राइमरी पे, इस पे एंड हो रहा है। ये डायग्राम में मैं आपको बता दूं, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं प्राइमरी प्री साइनेप्टिक टर्मिनल पे कौन एंड हो रहा है, फैसिलिटेटर, मतलब ये इसके फंक्शन को इंक्रीज करेगा और ये ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसमिशन किस पे कर पाएगा, पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन पे कर पाएगा, और जितना ज़्यादा ट्रांसमिशन हुआ उतनी अच्छी मेमोरी बनेगी, ठीक है। तो अपन को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसमिशन करवाना है। फिजियोलॉजिकल बेसिस में देख लेते हैं, फिजियोलॉजिकल बेसिस क्या होती है। एनाटॉमिकल देख लिया कि स्ट्रक्चर है। Memory is stored in brain by the alteration of synaptic transmission between the neurons involve in memory. तो जितना ज़्यादा साइनेप्टिक ट्रांसमिशन हो रहा है उतना ज़्यादा मेमोरी स्टोर होती है। क्या होता है, अपन कॉलेज से निकले, ठीक है, कोई दोस्त है या कोई भी है, तो अपन उसके पीछे पीछे एक गली में जा रहे हैं, एक गली में जा रहे हैं, ये गली है, इधर कोई घर बने हुए हैं, इधर घर बने हुए हैं, इस तरह से, ठीक है, इस गली में पीछे पीछे जा रहे हैं। एक बार निकले उन घर वालों को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कई बार अगर निकल रहे हैं ना तो उधर तो बूढ़ी आंटियाँ रहती हैं, वो तो देखेंगी ना, तो एक तरह से वो बंदा पहचाना पहचाना सा हो जाएगा। इसी तरह का एक इम्पल्स है कि इम्पल्स जब बार बार किसी साइनेप्स से गुजर रहा है ना तो फिर वो चीज़ें जानी पहचानी सी हो जाएंगी, तो वो क्या क्या कहलाएंगी, मेमोरी में इंक्लूड हो जाएंगी, ठीक है। तो इसमें दो चीज़ें इंक्लूड होंगी, एक तो होगी जो इस चीज़ को बढ़ाएगा उसको बोलते हैं फैसिलिटेशन, और एक ही ऐसा होगा कि उसको कम करेगा जिसको क्या बोलते हैं हैबिचुएशन, ठीक है। तो इसको इस तरह से मान सकते हैं कि अगर कोई बंदा बार बार गली से निकल रहा है तो कुछ ना कुछ ऐसा लगता है कि ये कौन है, तो फैसिलिटेशन मतलब उसके लिए उस टॉपिक पे मुद्दा बना रहा है, मतलब उस छोटे से टॉपिक पे मुद्दा बना रहा है, तो ये एक तरह से मम्मी रहती है ना, कोई बाहर से निकल रहा है इस तरह से, तो वो आ जाएगा फैसिलिटेशन। हैबिचुएशन, ये हैबिचुएशन में कौन आ जाते हैं, पापा लोग, जो क्या करते हैं उस मुद्दे को दबाते हैं, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक हो गए, आपको समझ में आ गया होगा। तो facilitation, facilitation is the process by which memory storage is enhanced, जिसमें क्या होता है मेमोरी स्टोरेज बढ़ जाता है। मतलब ये क्या करेगा, जो प्री साइनेप्टिक टर्मिनल था, प्राइमरी प्री साइनेप्टिक टर्मिनल, उसको बोलेगा और से और ज़्यादा और ज़्यादा इम्पल्स भेज पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल पे, ठीक है। It involves increase in synaptic transmission and increase post synaptic activity. After often facilitation is referred as positive memory. तो ये क्या होता है, इसलिए पॉजिटिव मेमोरी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसमिशन बढ़ा रहा है और मेमोरी स्टोरेज बढ़ेगा। This process is called memory sensitization. मतलब मेमोरी को कितने अच्छे से, मेमोरी सेंसिटाइजेशन किसकी अच्छी रहेगी, जिसके ज़्यादा साइनेप्टिक ट्रांसमिशन, साइनेप्टिक जो ट्रांसमिशन जिसमें ज़्यादा रहेगा उसमें अच्छी मेमोरी का सेंसिटाइजेशन होगा, मतलब ज़्यादा स्टोरेज होगा और वो अच्छे से रिकॉल कर पाएगा, ठीक है, फैसिलिटेशन। अब आता है हैबिचुएशन। तो हैबिचुएशन में क्या हो रहा है, जिसमें मेमोरी स्टोरेज को क्या किया है, डिक्रीज कर दिया है। It involves increase in synaptic transmission, sorry इसमें क्या होता है, it involves increase in synaptic transmission and slow down और stoppage of post synaptic activity. तो इसमें साइनेप्टिक ट्रांसमिशन तो इंक्रीज हुआ है, लेकिन जो पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी थी, मतलब वो पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी में होता क्या है, देखिए क्या करना है, अपन ने जब साइनेप्टिक ट्रांसमिशन पढ़ा होगा तो पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी में अपन ने देखा होगा कि कुछ चैनल खोलते हैं, सोडियम चैनल्स वगैरह। तो ये पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल मान लीजिए ये है, मैं इसको इस तरह से बना देता हूँ, ये पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, सोडियम चैनल ओपन हो जाते हैं, तो इससे क्या होता है, पॉजिटिव आयन अंदर जाने लगता है। पॉजिटिव आयन क्या जाने लगता है अंदर, मतलब सोडियम अंदर जाने लगता है और पोटेशियम कुछ बाहर आ जाते हैं, इस तरह से होते हैं। लेकिन इसमें क्या करते हैं, वो पोटेशियम का बाहर आना भी बंद कर देते हैं, सोडियम का अंदर जाना और कैल्शियम को भी बढ़ाते हैं, मतलब अंदर पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। इस वजह से क्या होता है, ज़्यादा पॉजिटिविटी होने की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी बढ़ जाती थी, किसमें, फैसिलिटेशन में। लेकिन हैबिचुएशन में ये पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी बहुत ही कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। इस वजह से क्या होता है, मेमोरी का जो रिकॉल करने का जो अपन की क्षमता थी वो घट जाती है। तो sometimes habituation is referred as negative memory, इसको क्या बोलते हैं, नेगेटिव मेमोरी भी बोल देते हैं। क्लासिफिकेशन देखते हैं मेमोरी का। तो मेमोरी इज क्लासीफाई अलग अलग तरीके से क्लासीफाई किया गया है। पहले देखते हैं शॉर्ट टर्म मेमोरी और long term memory. Short term memory से समझ में आ रहा है, वर्ड से समझ में आ रहा है, शॉर्ट टर्म मतलब जो अभी अभी कुछ घटनाएं हुई हैं उनको रिकॉल करना। Short term memory is the recalling events that happen very recently, जो अभी अभी हुई हैं उनको रिकॉल करना, जैसे कि विद इन आवर्स और डे, एक दिन में या कुछ हफ्तों में हुआ हो, जो भी हुआ हो, घंटों में हुआ हो या आज ही दिन हुआ हो। It is also known as recent memory. Recent memory बोलते हैं क्योंकि अभी अभी हुई है घटनाएं। फॉर एग्जाम्पल टेलीफोन नंबर, जैसे कि अपन ने किसी ने टेलीफोन नंबर बोला था उसको याद करना कि हाँ भाई तेरा नंबर बताना, तो इस तरह से वो उसको रिमेंबर टिल टुमारो, जो कल तक याद रह भी सकता है, या फिर क्या हो सकता है अगर बार बार उसको याद करा तो, तो स्टोरेज हो जाएगा, वरना भूल जाते हैं। तो इट मे बी फॉरगेटन, ठीक है। या तो फिर अगर इसको क्या कर रहे हैं, बार बार रिकॉल कर रहे हैं रिपीटेडली, अगर बार बार रिकॉल नहीं किया तो इसको क्या है वो भूल जाएंगे, और लगातार रिपीट कर रहे हैं तो फिर क्या हो जाएगा, वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सा, ये किससे एसोसिएटेड होता है, वेंट्रल हिपोकैम्पस से। ये याद अपन कर भी सकते हैं, ऑब्जेक्टिव के लिए ये डाल दिया था मैंने, ठीक है। लॉन्ग टर्म मेमोरी, तो लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्या आता है, recalling of events of weeks, months, years और समटाइम लाइफ टाइम। तो लाइफ टाइम की मेमोरीज को रिकॉल करना क्या होता है, लॉन्ग टर्म मेमोरी। जैसे किसी से पहली बार मिले हो, कोई फर्स्ट फीलिंग, ठीक है। It is otherwise called remote memory. Remote memory example of recalling first day of schooling, birthday celebration, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर का कोई बर्थडे सेलिब्रेशन हो उसको रिकॉल करना। लॉन्ग टर्म मेमोरी को क्या बोलते हैं, मोर रजिस्ट होती है, जो कि डिस्टर्ब नहीं होती, ईजिली डिस्टर्ब नहीं होती है, क्योंकि इसमें क्या होते हैं अपन बार बार उनका रिवीजन किया होता है, उन चीज़ों को बार बार उनको याद करते रहते हैं। शॉर्ट टर्म में अपन उनको याद नहीं करते हैं। फिर दूसरा तरीका है मेमोरी को क्लासीफाई करने का, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट। एक्सप्लिसिट में मतलब होता है कि अपन ज़बरदस्ती किसी चीज़ को रिकॉल कर रहे हैं, ज़बरदस्ती किसी चीज़ को रिकॉल कर रहे हैं। इम्प्लिसिट में क्या हो रहा है, अपने आप हो रहा है। एक्सप्लिसिट में क्या हो रहा है, ज़बरदस्ती रिकॉल कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, कोई बुक पढ़ रहे हैं तो उसमें अपन क्या कर रहे हैं, ट्वेल्थ की मान लीजिए अभी एमबीबीएस की किताबें पढ़ रहे हैं तो उसमें इलेवंथ या ट्वेल्थ की चीज़ें अपन ज़बरदस्ती याद करते हैं, अच्छा ये वहाँ पे पढ़ा था, ये वहाँ पे पढ़ा था। लेकिन क्या होता है, जब कॉलेज के किसी बोर्ड में जाते हैं तो कहीं पे कोई ना कोई नोटिस वोटिस चिपका होता है, या फिर इससे रिलेटेड एनाटमी से रिलेटेड या फिजियोलॉजी से रिलेटेड कोई वर्ड दिख जाए तो फिर अपने आप अंदर से एक वो आ जाता है, अच्छा वो ये वो वो चीज़ थी, मतलब अंदर से कुछ आ रहा है, ठीक है। तो इम्प्लिसिट मतलब इनसाइड और एक्सप्लिसिट मतलब ये ज़बरदस्ती अपन खुद फोर्सफुली उसको सोचने की कोशिश कर रहे हैं। तो physiologically memory is classified into two ways, namely explicit and implicit, ठीक है।
एक्सप्लिसिट में क्या हो रहा है, memory is defined are the as the memory that involve conscious recollection of past memories. मतलब इसको कॉन्शियसली अपन खुद रिकॉल कर रहे हैं, इसमें अपन को खुद रिकॉल करना पड़ रहा है। It consist of memories regarding events, कोई इवेंट्स से रिगार्डिंग जो, जो भी हैं, बर्थडे सेलिब्रेशन जैसे रिलेटेड, तो इसमें क्या होता है, अपन खुद बैठे हुए हैं पढ़ते पढ़ते फिर सोचने लग गए कुछ चीज़, तो ये एक्सप्लिसिट मेमोरी है, ठीक है। इम्प्लिसिट मेमोरी में क्या होता है, अपने आप होती हैं चीज़ें, ठीक है। साइकिल चला रहे हैं या फिर क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तो लिखने में पहले अपन को बताया होगा कि इस तरह से अक्षर बनाने होते हैं, लेकिन फिर तो आप तो लिखते जाते हैं ना बहुत स्पीड से, या फिर टाइपिंग हो गई। तो implicit memory is defined as the memory in which past experience is utilize without conscious awareness. उसमें कॉन्शियस अवेयरनेस चाहिए थी, इसमें विदाउट, ठीक है। It helps in perform various skilled activities properly, properly अपन स्किल्ड एक्टिविटीज़ कर पाते हैं इसकी वजह से। जैसे कि इसको स्किल मेमोरी भी बोलते हैं। एग्जाम्पल इसमें देख लेते हैं, implicit memory are cycling, driving, playing tennis या फिर डांसिंग, टाइपिंग, इस तरह की एक्टिविटीज होती हैं वो इम्प्लिसिट मेमोरी में आती हैं। तो एमनीसिया क्या होता है, अप्लाइड फिजियोलॉजी में अपन देख लेते हैं। अप्लाइड फिजियोलॉजी में क्या क्या आता है, एबनॉर्मलिटीज़ ऑफ मेमोरी। तो एमनीसिया, एमनीसिया का मतलब होता है कि loss of memories, loss of memory को क्या बोलते हैं अपन लोग, एमनेसिया बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, रिकॉल नहीं कर पाते हैं अपन लोग, रिकॉल नहीं कर पाएंगे तो क्या हो जाएगा, एमनीसिया हो जाता है, ठीक है। मोस्ट कॉमनली यही है, और अदरवाइज इसके बाद अलावा तुम्हें एक दो देखना हो तो बुक से देख लेना, ठीक है। तो ये रहा मेमोरी। ये मैं आपको बताना चाह रहा था कि किस तरह से स्टिमुलेशन होता है। सबसे पहले देखिए जो फैसिलिटेटर न्यूरॉन होता है तो स्टिमुलेशन ऑफ फैसिलिटेटर न्यूरॉन, फिर वो सेरोटोनिन निकालेगा, सेरोटोनिन निकालेगा तो फिर पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल पर क्या बनेगा, सेरोटोनिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स। इसकी वजह से एडिनाइल साइक्लेज एक्टिवेट हो जाएगा, जो क्या करेगा, साइक्लिक एमपी को, फॉर्मेशन ऑफ साइक्लिक एएमपी, ये कहाँ पे बन रहा है, पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल के अंदर बनने लगे, ठीक है, साइक्लिक एएमपी। अब इसकी वजह से क्या होगा, प्रोटीन काइनेज एक्टिवेट हो जाएगा, इसकी वजह से फॉस्फोराइलेशन हो जाएगा पोटेशियम आयंस का। अब क्या हो जाएंगे, इनका एग्जिट खत्म, इनका एग्जिट खत्म और साथ ही continuous influx of calcium ion, तो इस तरह पॉजिटिविटी बहुत ही बढ़ जाएगी। इस वजह से पोस्ट साइनेप्टिक एक्टिविटी क्या होगी, बहुत इंक्रीज हो जाएगी। Release large amount of serotonin, जिसकी वजह से क्या होगा, facilitation of synaptic transmission and memory. तो ये सब एक्टिविटी होती हैं क्या में, मेमोरीज में। खैर आपको जितना मैंने ऊपर बताया ना इतना ही लिखना है, उसका एक classification पूछते हैं मेमोरी का, और क्या होती है मेमोरी ये पूछते हैं, ठीक है। Thank you guys, please like share and subscribe the channel.